सही में एक ये सब समस्या है। आ, ये समस्या केवल आपके वक्त का नहीं है, हमारे वक्त से भी यही समस्या था। प्रीपोजिशनल वर्ब कम से कम 200 सीखने होते हैं। अगर आप बेहतर अंग्रेजी लिखना चाहते हैं, अंग्रेजी में बेहतर करना चाहते हैं, स्कूल में, कॉलेज में कंपटीशन पे बेहतर रिजल्ट करना चाहते हैं, कॉमन एरर को सही तरीके से सॉल्व करना चाहते हैं, तो प्रीपोजिशनल वर्ब जो है वो कम से कम 200 आपको सही रूप से रहना जरूरी है। लेकिन इसे याद करना इतना आसान भी नहीं होता है। आपने खुद ये आजमाइश किया होगा, दो चार दस बीस तो याद रह जाते हैं, लेकिन 200 को सही रूप से याद कर लेना और दिन का आधा घंटा देकर पाँच छह दिन के अंदर में कर लेना, ये तो लगभग असंभव है। आ, टीचर बोलते हैं कि देखो इंग्लिश को बेहतर करने के लिए बार बार पढ़ा करो, इंग्लिश के न्यूज़पेपर पढ़ा करो और नोट्स बनाओ। लेकिन सही पूछो तो सारे चीज उस तरह से काम नहीं करते हैं जैसा कि बोला जाता है। तो इसके लिए आ, मैं जानता हूँ आप सभी को प्रीपोजिशन, मतलब अगर मैं बोलूं प्रीपोजिशनल वर्ब की बात करता हूँ, उसे याद करना मुश्किल होता है। इसलिए मैंने बोला है कि मैं हूँ ना। अब इस मैं हूँ ना मैं क्या करूँगा, तो मैं आपको वो रास्ता केवल दिखाता नहीं हूँ, बल्कि उन चीजों को आपके हाथों पे दे देता हूँ जिससे आप बड़े आसानी के साथ 200 प्रीपोजिशन को बहुत ही सहजतम रूप से तैयार कर लेंगे और जीवन भर के लिए तैयार कर लेंगे। तो चलिए पहले आपको क्या करना है उस बारे में थोड़ा सा बताता हूँ कि कैसे ये चीजें आपके पास आएँगे, फिर आप कैसे उसे तैयार करेंगे। पहला है कि उन चीजों को कैसे प्राप्त करेंगे, दूसरा है कैसे आप तैयारी करेंगे कि कम से कम परेशानी में, कम से कम कोशिश में आप बड़े आराम से कर ले सकें। तो देखिए इसके लिए जो है आपको सबसे पहले जो करना होगा वो ये है कि आपको आ, इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन है, अब वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप समझ रहे होंगे, नहीं समझ रहे होंगे तो चलिए मैं बताता हूँ।
ये देखिए, एक जैसे ये मकड़ ली पकड़ लीजिए वीडियो देख रहे हैं, यहाँ पर देखिए लाल रंग का जो है मैंने घेरा बना के रखा हुआ है, तो इसको डिस्क्रिप्शन बोलते हैं, इसको क्लिक करेंगे। हाँ बोल देता हूं, जो लिंक मैं दे रहा हूं वो हंड्रेड परसेंट फ्री है, कोई पैसे वैसे नहीं लगते, कोई चार्जेस नहीं लगते हैं, पहले इसको समझ लीजिए। तो जैसे ही आप इस यहां को क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन, आपके वीडियो का डिस्क्रिप्शन खुल जाएगा। वहां पर देखेंगे कि एक लिंक है, सबसे ऊपर लिंक है, उस लिंक को क्लिक करेंगे। आ, <clears throat> मेरा स्टडी ऐप का भी लिंक है, अभी ऐप को मत रहने दीजिए, आप ऊपर के पेज के लिंक को ही क्लिक कर लीजिएगा, तो फिर आपका लिंक खुल जाएगा और आप सीधे जो है कहां पहुंचेंगे, इस पेज पे पहुंच जाएंगे। ये पेज क्या है, देखिए ये पेज जो है प्रीपोजिशनल वर्ब का लिस्ट है। इसमें आप देखें प्रीपोजिशनल वर्ब सेट वन है। मैंने 20-20 प्रीपोजिशनल वर्ब का सेट बनाया है और ये रखा है कि एक दिन में केवल आप एक सेट की तैयारी करेंगे और एक सेट को तैयार करने में बहुत ज्यादा वक्त लगेगा, तो आधा घंटा लगेगा। तो चलिए इसको कैसे तैयार किया जाता है उसे हम समझ लेते हैं। चार पांच मिनट लगेंगे, पूरे आराम से समझ लीजिए। तो आपके पास भी वक्त है, मेरे पास भी वक्त है। अब चलिए हम कैसे किया जाता है, क्योंकि आप जैसे चाहेंगे वैसे याद नहीं होगा, इसका एक स्पेसिफिक तरीका है। उस तरीके को ध्यान से सुनेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट सक्सेस करेंगे। तो चलिए हम थोड़ा सा नीचे की तरफ जाते हैं। तो देखिए ये जो है, हाँ थोड़ी देर के लिए पहले बता दूं, अगर ये आप अपने दो दोस्तों को ये पेज शेयर करना चाहते हैं तो ये शेयर का बटन है। अगर आप अपने दो फेसबुक में शेयर करना चाहते हैं वो भी है, अगर आप व्हाट्सएप पे शेयर करना चाहते हैं वो भी है। यहाँ पे क्लिक करते ही वो डायरेक्ट आपका शेयर हो जाएगा। चलिए अब देखिए यहाँ पे पांच पांच शब्दों का मैंने जत्था लिया है, ठीक है ना। आपके सामने बैक अवे है, <clears throat> कॉल फॉर है, कॉल ऑफ है, क्राउड आउट है, क्राई आउट फॉर है। अब देखिए सबसे पहले है कि आपको पता नहीं है ये बैक अवे का मतलब क्या होता है, तो पहले आप इसको क्लिक करते हैं। तो जैसे क्लिक करते हैं ये खुल जाएगा। तो आएगा बैक अवे का मतलब होता है डर कर पीछे हटना, और हिंदी में पहले डर कर पीछे हटना मतलब मैं रास्ते में कुत्ते से डर कर पीछे हट गया। समझ में आ गया डर कर पीछे हटने का मतलब। तो बैक अवे का मतलब है डर कर पीछे हटना।
अब सेंटेंस को कर भी सकते हैं, सेंटेंस को नहीं भी कर सकते हैं, क्योंकि जैसे जैसे ये अर्थ आपके दिमाग में आ जाएगा आप अंग्रेजी करना सीख लेंगे। आपके दिमाग में सबसे पहले बैक एवे का अर्थ आपको जानना है। तो जैसे आपने याद किया बैक एवे का मतलब डर कर पीछे हटना, दो तीन बार बोल लीजिए, बैक एवे का मतलब डर कर पीछे हटना। अब इसको बंद कर दीजिए, ये ढक गया। अब बैक एवे का मतलब डर कर पीछे हटना। अब आप दूसरे को खोलते हैं, कॉल फॉर। कॉल फॉर का मतलब होता है किसी चीज की मांग या जरूरत होना, किसी चीज की मांग या जरूरत होना। जैसे काम को धीरज और धैर्य की जरूरत है, या बोल सकते हैं सफलता को धीरज और धैर्य की जरूरत है। तो कॉल फॉर मतलब किसी चीज की मांग या जरूरत होना। दिमाग में सेट हो गया। अब देखिए इसको फिर बंद कर दीजिए। अब फिर पहले पे आइए। बैक अवे का मतलब क्या था? बैक अवे का मतलब था, आ, देखो मेरे को याद आया, डर कर पीछे हटना। अब आपने सही बोला कि नहीं, एक बार इसको फिर खोल लीजिए। देखिए हाँ एकदम सही बोला, डर कर पीछे हटना है। अब इसे बंद कर दीजिए फिर। अब तीसरे पर जाइए, कॉल ऑफ। कॉल ऑफ का मतलब क्या होता है? रुकना या रुकने का आदेश देना। कॉल ऑफ का मतलब होता है रुकना या रुकने का आदेश देना। देखो मैं पूरी विधि करके दिखा रहा हूं आपको। अब इसको फिर ढक दीजिए। अब फिर पहले से आइए। बैक अवे का मतलब डर कर पीछे हटना। खोल के देखिए सही बोले हैं कि नहीं। हाँ, डर कर पीछे हटना। बहुत अच्छा होता है कि आप अगर जोर से बोलते हैं तो आपकी आवाज अगर आपके कान तक पहुंचती है तो यह काफी सही तरीका होता है। अब फिर इसको जो है कॉल फॉर, कॉल फॉर को सोचते हैं। कॉल फॉर मतलब देखो मेरे को मिस हो गया, मैं भूल रहा हूं कॉल फॉर क्या होगा, नहीं याद आ रहा है यार। तो फिर क्या करते हैं, खोलते हैं इसे। किसी चीज की मांग या जरूरत होना। अब फिर बंद कर देते हैं, फिर ऊपर से बोलते हैं। बैक अवे का मतलब होता है डर कर पीछे हटना। कॉल फॉर का मतलब होता है किसी चीज की मांग या जरूरत होना। फिर कॉल ऑफ का मतलब होता है रुकना या रुकने का आदेश देना। अब चौथे पे आते हैं, क्राउड आउट। किसी वजह से लोगों को बाहर रखना। टूरिस्ट के वजह से रेस्टोरेंट के नियमित ग्राहकों को बाहर रखा जा रहा है, तो किसी वजह से लोगों को बाहर रखना। देखो जब इस लाइन को पढ़ते हो ना, इस वाक्य को, हिंदी के वाक्य को जरूर पढ़ना, क्योंकि हल्के से आपके दिमाग में जो है ना इस शब्द का अर्थ बैठ जाता है। इंग्लिश को पढ़ो या ना पढ़ो कोई बात नहीं है, लेकिन हिंदी के को पढ़ना, क्योंकि आपका दिमाग ये शब्द के अर्थ को सही तरह से समझ ले।
फिर इसको बंद कर देते हो। अब फिर पहले से जाते हो, मतलब ये पांच का गुच्छा समझ रहे हो ना, फिर बैक अवे से देखते हो, फिर मनी मैंने बोलते हो अच्छा बैक अवे का मतलब है डर कर पीछे हटना। कॉल फॉर, कॉल फॉर का मतलब है किसी चीज की मांग या जरूरत को पूरा करना। कॉल ऑफ का मतलब होता है रुकना या रुकने का आदेश देना। क्राउड आउट का यार मतलब, क्राउड आउट फिर मैं भूल गया, तो चलो फिर देख लेता हूं, किसी वजह से लोगों को बाहर रखना। अब फिर बंद कर देता हूं, ठीक है। अब फिर पांचवे पे आता हूं। क्राई आउट फॉर मतलब किसी चीज की मांग करना। क्राई आउट फॉर मतलब किसी चीज की मांग करना, ठीक है, ठीक है। और इसका जो, आ, वाक्य है, भारतीय युवा स्वतंत्र और साफ चुनाव की मांग कर रहे हैं। क्राई आउट फॉर, तो क्राई आउट फॉर मतलब किसी चीज की मांग करना। अब देखो, अब फिर इसे बंद कर देते हो, ठीक है। तो फिर अब क्या होता है, अब फिर पहले यहां से बढ़ते हो। मैंने देखा है, मैंने एक्सपेरिमेंट करके देखा है बहुत सारे लड़कों में पांच मिनट, जिसको बहुत ज्यादा जरूरी होता है, होता है सात मिनट हो जाता है याद। फिर उसकी तरह दूसरा पांच उठाते हो, ये देखो दूसरा पांच है, दस हो गए। अब दस के बाद पांच सात मिनट का ब्रेक लेते हो, क्योंकि दिमाग भन्ना जाता है, थोड़ा सा इधर उधर देख लेते हो, पांच दस मिनट, ऐसा भी नहीं बहुत ज्यादा वक्त आप बर्बाद करो। फिर आते हो तीसरा आते हो, ये भी पांच है, इसे करते हो। फिर चौथा है, इसे पांच करते हो, ठीक है। अब ये करने के बाद जो है आज का खत्म, आप देखोगे कि आधे घंटे के अंदर आप बीस करके निकल गए, मोटा मोटी सब याद है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कल आपको याद रहेगा, कल इसमें से फिफ्टी परसेंट या सिक्सटी परसेंट आप भूल चुके होंगे, लेकिन उसको याद करना अब बहुत आसान हो चुका होगा आपके लिए। दूसरा, जब कल क्या करेंगे, कल फिर उस पे, इस पेज को खोलेंगे, खोलने के बाद फिर सबसे पहले पहला लोगे, देख के याद करने की कोशिश करो कि अरे बैक अवे क्या था, आ, डर कर पीछे हटना था, कॉल फॉर, जो, जो याद नहीं आ रहा है यहाँ पे रिवीजन का समझो। रिवीजन का मतलब होता है जो आपके दिमाग से उतर गया है उसी को देखना, ठीक है ना। तो जो उतर गया है उसे तीन चार बार बोल के फिर उसको अंदर डाल देते हो। तो इस तरह करके ये जो है बीस आप चार दिन में खत्म करते हो, मतलब चार दिन में अगला कुछ नहीं उठाते हो। तो लेकिन रिवीजन करने में आपको दस मिनट से ज्यादा नहीं लगता है। तैयार होने में बीस मिनट लगा, रिवीजन करने में दस मिनट लगता है दूसरे दिन। तीसरे दिन देखोगे ये समय और खत्म कम हो गया है क्योंकि बहुत सारे याद हो गए हैं। चौथे दिन देखते हो कि समय और भी खत्म हो गया, पांच मिनट के अंदर में रिवीजन करके निकल जाते हो।
तो ये 20 तैयार हो गए। फिर चौथे दिन जो आप और 20 उठाते हो, आप समझ रहे हैं? तो फिर मैं इसके लिए एक प्रोग्राम की तरह बना रहा हूं इसे। हर दिन कुछ नई नई चीज 20 सीखते हो और दूसरे की जो है रिवीजन करते हो। जैसे आप इसको कर रहे हो, उसके बाद चले चलिए हम सिनोनिम्स ले लिए। तो पहला दिन आपने प्रीपोजिशनल वर्ब किया, दूसरे दिन प्रीपोजिशनल वर्ब कर रहे हो और आप सिनोनिम्स की तैयारी कर रहे हो, ठीक है ना। तो मतलब आधा घंटा हर दिन का आपने अलग करके अंग्रेजी के लिए रख दिया। फिर तीसरा दिन क्या हुआ, आपने ग्रामर पार्ट को उठाया जो आपको याद करना है। तो अब ये सारे चीज के मटेरियल्स कहां मिलेंगे यार, ये तो पेज आपको मिल गया। जब आप इसको कर लेते हैं तो इस एकदम इस पेज के नीचे चले जाइए, देखिए इंग्लिश को बेहतर करने के लिए क्लिक है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तुरंत क्या है कि आप ये पेज खुलेगा और खुलने के बाद जो है आप ये आप गूगल प्ले में चले जाएंगे। चूंकि मेरा ये इंस्टॉल है, ये डीडी स्टडी ऐप है, इंस्टॉल है इसलिए मैं <clears throat> नहीं है, लेकिन आप इंस्टॉल नहीं किए हैं तो इसे सिंपली इंस्टॉल कर लीजिए। तो और इंस्टॉल करने के बाद आप जाएंगे तो देखेंगे इसकी जो बटन है, 3 नंबर का बटन है, उसमें इंग्लिश लिखा हुआ है। उस उससे आप जब अंदर घुसेंगे आपको सारी चीजें वहां पर मिल जाएगा। तो आशा करता हूं कि आप अच्छी तरह इन चीजों को समझ चुके होंगे, किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। अब मुझे आ, बस इतना ही था। कुछ समय के अंदर में मैंने आपको सारे चीजों को बताने का कोशिश किया और आशा करता हूं कि आप समझ भी गए होंगे। तो मैं इसलिए यही बोलूंगा कि जो भी प्रॉब्लम है, चाहे वो गणित का प्रॉब्लम हो, चाहे वो इंग्लिश का प्रॉब्लम हो, चाहे आपको जियोग्राफी का प्रॉब्लम हो, चाहे आपको हिस्ट्री का प्रॉब्लम हो, चाहे आपको एडवांस मैथ का प्रॉब्लम हो, सारे का सॉल्यूशन जो है मैं एक एक करके हर दिन आके बताता हुआ जाऊंगा। और साथ ही साथ इस ऐप के अंदर में, इसी ऐप के अंदर में सब कुछ आपको मिलेगा। तैयार करने की विधि को बताऊंगा कि जिससे आप बड़े आसानी से तैयारी कर सकें। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको जरूर काम का लगा होगा। साथ ही साथ अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हर चीज को सीखने का अपना एक तरीका होता है और उन आपको केवल आ, आ, क्या कहते हैं ऐप मिलने से नहीं होगा, हर चीज की तैयारी की विधि क्या है उसे भी जानना जरूरी है, तभी आप कर पाएंगे।
आप अगर मुझे सब्सक्राइब नहीं किए तो फिर से दोहराता हूं, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें। इससे क्या होगा, जो दुखी हैं, जो इस प्रॉब्लम से बाहर निकालना चाहते हैं, उनको भी रास्ता अवश्य मिलेगा। आपने समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद।